हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Indo Pathshala में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के प्रमुख झील। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, where is Chilka lake located? Chilka झील कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उड़ीसा में स्थित है Chilka lake. Chilka lake is located in Odisha. तो अदर कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं अबाउट चिल्का लेक। तो चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी लैगून लेक है, ओके। और इसमें जो वाटर है इसका ये फ्रेश वाटर नहीं है, ये खारा पानी है, that means कि ये सॉल्टी वाटर है, ओके। अब हम देख लेते हैं लैगून लेक क्या होता है। तो यहाँ पे बेसिकली ये आपको लैगून लेक दिख रहा होगा और ये एरिया है कोस्टल एरिया, मतलब यहाँ पे ये सी है और यहाँ पे जो एरिया है ये कोस्टल एरिया है। और ये जो लेक है इसको कहते हैं लैगून लेक। इसमें जो वाटर होता है वो फ्रेश वाटर नहीं होता। ऑब्वियस सी बात है कि अगर सी के पास है, समुद्र के पास है, तो यहाँ पे इसका पानी इसमें भी आज आता जाता रहता है। यहाँ पे लिखा हुआ है समुद्र का पानी उसमें आ जा सकता है, तो समुद्र का पानी सॉल्टी होता है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो लैगून लेक है उसका भी वाटर कैसा होगा, फ्रेश वाटर तो नहीं ही होगा, वो सॉल्टी होगा, ओके। तो ये आपने देखा लैगून लेक। अब हम चलते हैं इसको इन थोड़ा सा मैप में देख लेते हैं। जो चिल्का लेक है वो कहाँ सिचुएटेड है, मतलब लोकेटेड है मैप, मैप में। तो यहाँ पे ये पोर्शन है उड़ीसा, ओके, और उड़ीसा में ही है ये चिल्का लेक यहाँ पे, ओके। अब हम देखते हैं next question, question number two, which is the second largest lagoon lake of India? Bharat की दूसरी सबसे बड़ी लैगून लेक कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Pulicat lake. हमने देखा अभी फर्स्ट क्वेश्चन में कि largest lagoon lake of India which is Chilka lake that is located in Odisha. लेकिन अगर बात करें second largest lagoon lake of India तो option number D Pulicat lake will be your correct answer. और अगर बात करें पुलिकट लेक कहाँ सिचुएटेड है तो ये है आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु के बॉर्डर पे, ओके। तो आंध्र प्रदेश में मोस्टली एरिया देखने को मिल जाता है पुलिकट लेक का, और तमिलनाडु में अगर बात करें 85% आंध्र प्रदेश में है और तमिलनाडु में 15% है पुलिकट लेक का, और बॉर्डर पे स्थित है। और जो सतीश धवन, सतीश धवन उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र जो है वो भी यहीं पे है, ओके। ये चीज़ इंफॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है। और जो अगर अदर लेक्स की बात करें, जैसे कि जो कोलेरू लेक है ये कहाँ पे सिचुएटेड है, तो ये आंध्र प्रदेश में है। अगर पुलिकट लेक की बात करें तो ये तमिलनाडु एंड आंध्र प्रदेश के बॉर्डर पे है, और कोलेरू लेक की बात करें तो वो आंध्र प्रदेश में है। तो इसको हम लोकेशन में देख लेते हैं थोड़ा सा। जैसे यहाँ पे है यहाँ पे है आंध्र प्रदेश और यहाँ पे है तमिलनाडु। ओके, तो यहाँ पे है कोलेरू लेक और यहाँ इन दोनों के बॉर्डर पे है पुलिकट लेक। ठीक है, इतनी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। जैसे यहाँ पे भी देख लेते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है कोलेरू लेक, यहाँ ये चीज़ ये आंध्र प्रदेश है, ठीक है, और यहाँ पे है ये तमिलनाडु। तो यहाँ के बॉर्डर पे है पुलिकट लेक और यहाँ पे आंध्र प्रदेश में है कोलेरू लेक। मैप में मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आपके माइंड में वो इमेज के थ्रू बन जाए और आपको ईजिली याद हो जाए कि कौन सा लेक कहाँ सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, इनमें से कौन सी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, Wular lake. Okay, और वुलर लेक के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देखते हैं कि ये कहाँ पर है, तो ये जम्मू एंड कश्मीर में है। और अगर दूसरी लेक्स की बात करें जैसे कि शेषनाग, नागिन झील, डल झील, अनंतनाग और बैरीनाग, ये भी कहाँ पर पड़ते हैं? तो ये जम्मू एंड कश्मीर में पड़ते हैं। और अगर बात करें कि ज्वेल्स ऑफ श्रीनगर, तो उसको डल झील को कहते हैं। ठीक है, डल झील को श्रीनगर का गहना कहते हैं। और अगर बात करें कि झेलम रिवर कहाँ से ओरिजिनेटेड होती है, origination of Jhelum river is from Verinag. Okay, कहीं कहीं शेषनाग भी देखने को मिलता है, but basically Verinag is the correct answer. तो अब हम देख लेते हैं इसको मैप में। जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर के बारे में हमने बात की, तो यहाँ पे है जम्मू एंड कश्मीर, और यहीं पर से जो हमारा वुलर लेक है, सबसे बड़ी fresh water of fresh water lake in India, तो यहाँ पे से निकलती है, यहाँ पे सिचुएटेड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में कौन सी झील उल्का पिंड के पृथ्वी से टकराने से बनी है? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Lonar lake. अब बात करें अगर लोनार लेक की, तो ये उल्का पिंड के टकराने से बनी है, फॉर्म फॉर्मेशन इसका उल्का पिंड पृथ्वी से टकराई तो इस वजह से वहाँ पे गड्ढा बन गया और वहाँ पे क्या हो गया, एक लेक बन गया। ओके, और कहाँ पे ये सिचुएटेड है, तो ये महाराष्ट्र में है। और अगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो बुल्ढाना है। ये इतने ध्यान नहीं रखना, बस महाराष्ट्र में याद रखना है। और पृथ्वी की पर जो उल्का पिंड के टकराने से बनी है। इसकी लोकेशन देख लेते हैं, महाराष्ट्र कहाँ पे है, महाराष्ट्र यहाँ पे है, ठीक है, कर्नाटका के ऊपर, तो यहीं पे क्या है, लोनार लेक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, in which of the following states Loktak lake is situated. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में लोकटक झील स्थित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मणिपुर में। ओके, और सबसे जो विश्व में एकमात्र तैरता हुआ जो एक नेशनल पार्क है जिसका कि नाम है केबुल लामजाओ, तो ये भी इसी लेक पर स्थित है। और अगर बात करें वेस्टर्न इंडिया की, तो वहाँ की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर की लेक है यही, कौन सी, लोकटक लेक।
इतनी इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखना है। और मणिपुर की बात करें तो मणिपुर बेसिकली यहाँ पे सिचुएटेड है, यहाँ पे, ठीक है, मणिपुर यहाँ पर है। और यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा ना लोकटक लेक, ओके, तो यहीं पे है मणिपुर और यहीं पे है लोकटक लेक। और एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क और उसका नाम है केबुल लामजाओ, यहीं पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the below is a heart shaped lake. Heart shaped हृदय की आकृति, दिल की आकृति वाला झील कौन सा है इसमें से? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Hussain Sagar lake. और यहाँ पे आप देख रहे होंगे ना ये चीज़ ऐसे, ये ऐसे हार्ट शेप्ड लेक है ना ये, तो इसी को कहते हैं हुसैन सागर लेक। और ये कहाँ पे सिचुएटेड है? तो ये तेलंगाना में है। ओके, ये कहाँ है? तेलंगाना में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Hussain Sagar lake. और यहाँ पे हम इसको देख लेते हैं मैप में, तो तेलंगाना कहाँ पे है? यहाँ पे है तेलंगाना, ठीक है, और यहीं पे है Hussain Sagar lake. Next question है question number seven, which is the longest lake of India. Bharat की सबसे लंबी लेक कौन सी है? लंबी, ओके, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Vembanad lake. अब हम देख लेते हैं वेम्बनाड लेक की लोकेशन और ये कहाँ पे है, तो ये है केरल में, ओके। और अगर अन्य मतलब कि जो दूसरी लेक्स हैं जैसे कि अष्टमुदी और पेरियार लेक, पेरियार नदी पे, तो ये सब कहाँ पर हैं? ये भी केरल में है, ओके। अष्टमुदी और जो वेम्बनाड लेक है वो केरल में है। और अगर बात करें कि longest lake of India which is Vembanad lake in Kerala. अब हम केरल की लोकेशन देख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो है ये केरल है और यहीं पे है longest lake of India which is Vembanad lake in Kerala, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट नंबर का, which is largest inland salt water lake of India. Bharat की अंतःस्थलीय खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Sambhar lake. Okay, Sambhar lake क्या है? भारत की अंतःस्थलीय खारे पानी की सबसे बड़ी झील। अगर बात करें इनलैंड, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि अगर अंतःस्थलीय या इनलैंड पूछे तभी आपको सांभर लेक पे टिक करना है, ठीक है। अदरवाइज़ अगर ऑप्शन में चिल्का लेक दिखता है तो Chilka lake will be your correct answer. अगर इनलैंड की बात करें, अगर कहीं इनलैंड लिखा हो तब आपको सांभर लेक पे टिक करना है। और सांभर लेक कहाँ पर है? ये राजस्थान में है, ओके। राजस्थान में और भी लेक्स हैं जैसे कि Rajsamand lake, Jaisagar lake, Didwana lake, Fateh Sagar lake. Jaisamand झील से ही क्या है, साबरमती नदी निकलती है, जिसके के किनारे कौन सा एक सिटी है, वो है अहमदाबाद, ओके। इतनी इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है कि जो साबरमती रिवर है वो जयसमंद लेक से निकलती है और जो अहमदाबाद है वो साबरमती लेक के, सॉरी, साबरमती रिवर के किनारे है।
अभी हमने देखा राजस्थान, तो यहाँ पे राजस्थान है, ये यहीं से क्या है, यहीं से जो हमारी सांभर लेक है वो यहीं पे सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है, which is the, which is India's highest located lake. Highest मतलब कि ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Cholamu lake. इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चोलामू लेक। और चोलामू लेक अगर बात करें कहाँ पर है तो वो है सिक्किम में, ठीक है। अब हम सिक्किम की लोकेशन देख लेते हैं। सिक्किम एकदम छोटा सा है, यहाँ पे है सिक्किम, ठीक है, नेपाल और भूटान के बीच में सिक्किम है। और ये सात बहनें जो ईस्टर्न साइड में जो भी स्टेट्स पड़ते हैं उनका भाई कहा जाता है, उनका ब्रदर कहा जाता है। तो सिक्किम आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चोलामू लेक इसी पे है, सबसे ऊंचाई पर, सबसे हाई पॉइंट पर अगर कहते तो वो चोलामू लेक है। क्वेश्चन नंबर टेन है, where is Rakshastal lake located in India. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तराखंड में, ठीक है। जिसके भी बाद में जैसे किसी भी लेक का नाम हो उसमें ताल ताल करके लगा हो तो वो बेसिकली अगर बात करें तो उत्तराखंड में ही सिचुएटेड होती हैं नॉर्मली अगर देखा जाता है तो। जैसे कि राकसताल झील मानसरोवर झील के पास में है और यहीं से सतलुज नदी निकलती है। और उत्तराखंड में और भी झील हैं जैसे कि सात ताल झील और नैनीताल झील, खुरपा ताल झील, रूपकुंड झील। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। रूपकुंड झील जिसको कि कंकाल झील भी कहते हैं, इसमें बहुत सारे स्केलेटन पाए गए थे। और उत्तराखंड की हम लोकेशन देख लेते हैं। उत्तराखंड है यहाँ पे नेपाल के पास में, ठीक है। तो यहीं पे उत्तराखंड और यहीं पे है रूपकुंड और साथ राकसताल झील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is Suraj Tal lake located in India. Suraj Tal झील कहाँ स्थित है? अब आपको लग रहा होगा कि यहाँ पे ताल है तो ये उत्तराखंड में होगा, नहीं, इसलिए इस क्वेश्चन को इंक्लूड किया हुआ है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Himachal Pradesh, ठीक है। तो Suraj Tal lake which is situated in Himachal Pradesh. और अगर बात करें कि चंद्रताल, सूरज और चंद्रताल दोनों ही कहाँ पे है, ये है आपके हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि Suraj Tal and Chandratal lake which is situated in Himachal Pradesh. Next है हमारा क्वेश्चन नंबर, पहले हम इसको हिमाचल प्रदेश को इधर देख लेते हैं। हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड के ऊपर में है, यहाँ पे है हिमाचल प्रदेश और यहीं पे है चंद्रताल और सूरजताल लेक, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve, which is India's largest artificial lake. Bharat की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Govind Ballabh Pant Sagar lake. ये आर्टिफिशियल, लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक है और ये उत्तर प्रदेश में है, ठीक है।
और जो रिहंद डैम है, Rihand dam which is in Uttar Pradesh, उसके ही पास में एक जल संग्रहण का क्षेत्र है, वहाँ पे वाटर कलेक्टिव एरिया है, उसी से एक जो आर्टिफिशियल लेक का फॉर्मेशन हुआ है उसी को कहते हैं गोविंद बल्लभ पंत सागर लेक। और उत्तर प्रदेश में ही रामगढ़ ताल झील भी स्थित है। और उत्तर प्रदेश की लोकेशन यहाँ पे देख लेते हैं, ये है उत्तर प्रदेश, ठीक है। और यहीं पर क्या है, रामगढ़ ताल लेक है और गोविंद वल्लभ पंत सागर लेक भी है। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं, ये क्वेश्चन आपके लिए है, question for you, where is Sukhna lake located in India? Bharat में सुखना झील कहाँ स्थित है? इसके करेक्ट आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you so much for watching this. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।